नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA ACADEMY पर। देखिए हमारा वो DrishtiIAS का पीसीएस का टेस्ट सीरीज चल रहा था, ये इस डिस्कशन का या इस टेस्ट सीरीज का तीसरा लेक्चर है, ठीक है। अब तक हमने इसमें बात कर ली थी क्वेश्चन नंबर 43 तक की, जिसमें पूछा गया था कि एंड्रॉयड बग का नाम क्या है, जिसे केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा दिसंबर 2019 में सभी राज्यों के लिए अलर्ट भेजा गया था, जिसके लिए तो इसका आंसर था ऑप्शन सी स्ट्रैंड हॉग, ठीक है। तो जो मित्र नए हैं वह हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन के निशान को दबा दें, और जो मित्र पुराने हैं साथ में चल रहे हैं लगातार, वह भी प्लीज़ लाइक बटन को दबा दें, साथ ही अपने अन्य मित्रों के साथ हमारे साथ जोड़े ताकि यह हमें और अधिक से अधिक मोटिवेट करता रहेगा। तो चलिए इसी के साथ शुरुआत कर लेते हैं, क्योंकि समय हम बहुत कम लेके चलते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को चर्चा करने की कोशिश रहती है। तो आइए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 44 और आज के इस लेक्चर के क्वेश्चन नंबर 1 के साथ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 44 है कि दिसंबर 2019 में किसे एशियाई विकास बैंक या एडीबी, ठीक, के 10वें अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। ऑप्शन है A Masatsugu Asakawa, B Mitsuo Sato, C Tadao Chino या फिर डी हारुहिको कुरोडा कुरोडा। चलिए इसका सही आंसर है option number A Masatsugu Asakawa को दिसंबर 2019 में एडीबी का नया या फिर दस नया और दसवां अध्यक्ष चुना गया। एडीबी के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। तो देखिए इसकी स्थापना हुई थी सन उन्नीस सौ छियानवे में, ठीक, कब? तो उन्नीस सौ छियानवे में एशियाई विकास बैंक या फिर एशियाई डेवलपमेंट बैंक या एडीबी की स्थापना हुई थी, ठीक। इसका मुख्यालय जो है यह मनीला में है। कहाँ पे? मनीला में। मैप उठाइए और देखिए मनीला किस देश में है, ठीक। वैसे बता दूं आपको तो मनीला फिलीपींस में है। कहाँ पर? मनीला फिलीपींस में है। फिलीपींस की लोकेशन आपको कायदे से अगर आप सीरियस तैयारी कर रहे हैं तो आपको मैप उठा करके देख लेना चाहिए, साथ ही साथ साउथ चाइना सी के बारे में भी वहीं पर देख लेना चाहिए। नेक्स्ट है, इसी में थोड़ा और बात करते हैं तो देखिए एडीबी के जो सबसे बड़े शेयर धारक हैं पांच, उनमें जापान, यूएसए, चाइना, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, इनका क्रम भी यही है, ठीक। सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जापान की, उसके बाद यूएसए की, फिर चाइना, इंडिया, उसके बाद जापान, ठीक। जापान और यूएसए की संयुक्त रूप से 15.6% शेयर है इसमें। नेक्स्ट आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न के बारे में। तो इसमें पूछा जा रहा है कि फिनलैंड के छियालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में किसे निर्वाचित किया गया। ये 34 वर्ष की आयु में विश्व की सबसे कम उम्र की महिला प्रधानमंत्री बनी। ऑप्शन है ए कत्री कुलमिन कत्री कुलमनी, बी सरला मिरला सना मिरला मारिन, सी क्रिस्टा कीरू या फिर डी ली एंडरसन। थोड़ा नाम कठिन होते हैं इस वजह से इधर उधर प्रॉब्लम हो जाती कभी कभी।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक, यह जो है सबसे कम उम्र की महिला प्रधानमंत्री बनी है, चौंतीस वर्ष की ही आयु में, सना सना मिरला मारिन। ठीक, और इसके बारे में अधिक जानने की आवश्यकता नहीं है। कहाँ की बनी? तो फिनलैंड की बनी। कौन सी बनी? छियालीसवीं। इसके पहले यह वहाँ की परिवहन मंत्री थी। ठीक, परिवहन। आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में यहीं से देख लेते हैं। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि किस राज्य को उसके सुगम्य भारत अभियान के लिए दिव्यांगजनों के पुनर्वास हेतु उत्कृष्टता के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया है। ऑप्शन है A Tamil Nadu, B Uttar Pradesh, C Madhya Pradesh या फिर डी महाराष्ट्र। चलिए, इसका सही आंसर है option number B, Uttar Pradesh को जो है सुगम्य भारत अभियान में दिव्यांगजनों के पुनर्वास हेतु उत्कृष्टता पुरस्कार का राष्ट्रीय पुरस्कार, उत्कृष्टता के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया। ठीक, किसके द्वारा यह पुरस्कार दिया गया? तो यह पुरस्कार दिया गया केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा। ठीक, केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा यह पुरस्कार उत्तर प्रदेश राज्य को सुगम्य भारत अभियान में उसके उत्कृष्टता के लिए प्रदान किया गया। ठीक है, चलिए आइए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। ठीक है, इसमें एक और चीज़ जान लीजिए, तो सबसे सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार के लिए किसे मिला था? यही दिव्यांगजनों के पुनर्वास की उत्कृष्टता के लिए सुगम्य भारत अभियान के अंतर्गत, तो यह मिला था वाराणसी को। किसे? वाराणसी। यह भी उत्तर प्रदेश में ही स्थित है। ठीक, नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, कथन कारण के स्वरूप में है यह प्रश्न, तो चलिए बात कर लेते हैं। कथन ए दिया हुआ है कि राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति एक विवेकाधीन शक्ति है, और कारण आर बताया जा रहा है कि बयालीसवें संवैधानिक संशोधन 1976 के पश्चात मंत्री स्तरीय सलाह को राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी बनाया गया, परंतु राज्यपाल के संबंध में ऐसा कोई प्रावधान नहीं किया गया है। विकल्प देख लेते हैं कौन-कौन से हैं और बताना है कि सही आंसर कौन सा है या सही विकल्प। ठीक, यहाँ से आप कथन देखते रहिए फिर से। देखिए, विकल्प ए है कि ए और आर दोनों सही हैं और आर कथन ए की सही व्याख्या नहीं है। ऑप्शन बी है कि ए तथा आर दोनों सत्य है, परंतु आर कथन ए की सही व्याख्या नहीं है। ऑप्शन सी है कि ए और आर दोनों गलत हैं और ऑप्शन डी है कि ए गलत किंतु आर सही है।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ये गलत है किंतु आर सही है। देखिए, राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति उसकी विवेकाधीन शक्ति नहीं है। अध्यादेश वह राज्य मंत्रिपरिषद से सलाह लेने के बाद ही जारी करेगा। ठीक, मंत्रिपरिषद से सलाह लेने के बाद ही वह जारी करेगा। इसके अलावा बयालीसवें संविधान संशोधन में जो प्रावधान किए गए थे वह राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी उन्हें बनाया गया था, किंतु राज्यपाल के संबंध में ऐसा कोई प्रावधान नहीं, क्योंकि राज्यपाल के पास कई विवेकाधीन शक्तियां भी होती हैं। ठीक, जैसे राष्ट्रपति के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रखना, राज्य के लिए राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश करना आदि आदि। यह सब राज्यपाल स्वयं विवेक के आधार पर या संवैधानिक विवेकाधिकार भी इसे राज्यपाल का बोलते हैं। ठीक है, चलिए आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में चर्चा करते हैं। तो इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सुमेलित है। तो यह सुमेलित वाले प्रश्न आप ही पढ़ते हैं, क्योंकि अभी पिछले लेक्चर मैंने बताया था कि क्यों मैं ऐसे प्रश्नों को नहीं पढ़ता हूं, क्योंकि ऐसे मैं पढ़ूंगा, इसमें मैं यहाँ पर भी बता दूं कि देखिए, अगर मैं पढ़ूंगा कि तीन सौ इकहत्तर का बी असम, तो आपको लगेगा कि हाँ भैया हम ये बता रहे हैं कि तीन सौ इकहत्तर का बी असम के लिए है, तीन सौ इकहत्तर का एच और अरुणाचल प्रदेश के लिए है, और तीन सौ इकहत्तर का एफ जो है यह सिक्किम के लिए, जबकि ऐसा नहीं है। यहाँ आपको बताना है कि कौन सा सही सुमेलित है। तो चलिए जल्दी से आप बताइए कौन सा सही सुमेलित है। एक मिनट के लिए वीडियो आप पॉज भी कर सकते हैं। चलिए, इसका सही आंसर है, अब तक आपने वीडियो पॉज करके अपना आंसर देख लिया होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ये 371 का जो एफ है यही भर सही सुमेलित है, बाकी अन्य तीन सौ इकहत्तर का बी, एक सेकंड नीचे कूट दिया हुआ है भाई, कूट भी तो देखिए, अब बताइए। चलिए, इसका सही आंसर वही ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन। ठीक, एक दो तीन, सभी तीन के तीनों ही सही सुमेलित हैं। ठीक है, अगर आप घटना चक्र वाली सीरीज देख रहे होंगे तो वहाँ पर इसके बारे में विस्तार से चर्चा की गई है और बताया गया है कौन से राज्य कहाँ पर दिए हुए हैं। ठीक, इसमें देख लीजिए कि तीन सौ इकहत्तर का भी असम के लिए ही है, तीन सौ इकहत्तर का एच अरुणाचल प्रदेश के लिए ही है और तीन सौ इकहत्तर का एफ यह सिक्किम राज्य के लिए ही है। बाकी थ्री सेवेंटी वन किसके लिए है? थ्री सेवेंटी वन भैया महाराष्ट्र के लिए है। थ्री सेवेंटी वन का ए किसके लिए है? तो थ्री सेवेंटी वन का ए नागालैंड के लिए। मैप उठा करके ना, ऐसे जब मैचिंग वाला आ जाए ना तो मैप उठा करके किया करिए। थ्री सेवेंटी वन का ए नागालैंड के लिए है, बी आप देख ही रहे हैं असम राज्य के लिए है। सी किसके लिए है? 371 का सी, 371 का सी जो है यह मणिपुर के लिए है, मणिपुर, ठीक, मणिपुर। मैप देखते रहिए आप, 371 का सी मणिपुर के लिए ही है। ना हो मैप तो पॉज करिए वीडियो और ले जाइए, जाइए उठिए और मैप ले आइए। चलिए 371 का डी किसके लिए है? तो 371 का डी जो है यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के लिए है, एपी और तेलंगाना। नेक्स्ट 371 का डी और ई, डी जो है आंध्र प्रदेश के और तेलंगाना के लिए है और ई यह आंध्र प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय के लिए, ठीक, आंध्र प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी के प्रावधान करता है। और एफ आप देख ही रहे हैं किसके लिए है, किसके लिए है, तो एफ सिक्किम के लिए है। जी आपका 371 का जी यह मिजोरम राज्य के लिए है। और 371 का आई, ठीक, 371 का आई किसके लिए है? एच आप देख ही रहे हैं, एच अरुणाचल प्रदेश के लिए है। आई आपका गोवा के लिए है, I for Goa, ठीक। और 371 का जे जो है यह आपका कर्नाटक राज्य के लिए है। चलिए एक बार हमने यहाँ पे फिर से इस चीज़ को रिवीजन में देख लिया आपने। आइए नेक्स्ट प्रश्न की बात कर लेते हैं। थोड़ा जल्दी जल्दी चलते हैं क्योंकि टाइम देखिए बीतता जा रहा है, 10 मिनट हो गया, 4 क्वेश्चन भी नहीं भी हो पाए सही से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। यहाँ पे पूछा जा रहा है राज्य एवं संबद्ध उच्च न्यायालय की पीठ के संदर्भ में निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन है ए राजस्थान, ये आप पढ़िए सुमेलित नहीं है, बताना है आपको कौन सा सही सुमेलित नहीं है। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी उड़ीसा का भुवनेश्वर, ठीक, यह सही सुमेलित नहीं है। क्यों? तो देखिए उड़ीसा का जो उच्च न्यायालय है इसकी, इसकी जो है मुख्य पीठ या प्रादेशिक क्षेत्राधिकार उड़ीसा तक है और इसकी जो पीठ है यह कटक है, कटक हाई कोर्ट, ठीक। बाकी राजस्थान का जोधपुर, केरल का एर्नाकुलम और उत्तर प्रदेश का इलाहाबाद। केरल और लक्षद्वीप दोनों का ही एर्नाकुलम है, केरल और लक्षद्वीप, ऐसे याद रखा करिए। जैसे देखिए ये है मैं अपना इंडिया का, यहाँ पर आपका केरल है, इधर लक्षद्वीप है, तो ये केरल और प्लस पास में है ना, तो केरल प्लस लक्षद्वीप हो गया आपका एर्नाकुलम हाई कोर्ट, ठीक है। बाकी सभी हाई कोर्टों की लिस्ट आप देख लीजिए। देखिए अभी वर्तमान में कितने उच्च न्यायालय हैं, तो वर्तमान में 25 उच्च न्यायालय हैं, ठीक। और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली का अपना एक अलग से उच्च न्यायालय है। आइए बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किन समितियों आयोगों ने संविधान के अनुच्छेद दो के अंतर्गत एक स्थायी अंतर्राज्य परिषद की स्थापना की सिफारिश की थी। ऑप्शन है ए सरकारिया आयोग, ऑप्शन बी बलवंत राय मेहता समिति, ऑप्शन सी पुंछी आयोग या ऑप्शन डी जेवीपी समिति। तो बताइए किसने जो है स्थायी अंतर्राज्यीय परिषद की सिफारिश की थी।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सरकारिया आयोग ने जो है सर्वप्रथम अनुच्छेद दो के अंतर्गत एक अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की बात की थी। इसका गठन कब हुआ था सरकारिया आयोग का? तो यह हुआ था 1983 से 88 तक इसका कार्यकाल था, ठीक। चलिए, इसके अलावा अन्य आयोगों के बारे में बात कर लें। देखिए, यह जो बलवंत राय मेहता समिति थी, यह त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित थी। पुंछी आयोग जो है यह समवर्ती या अतिव्यापी क्षेत्राधिकार मामलों से संबंधित अंतर्राज्यीय परिषद के निरंतर अंकेक्षण या फिर निगरानी से संबंधित भूमिका के बारे में इसने सिफारिश की थी। वहीं जेवीपी समिति यह भाषाई आधार पर नए राज्यों के गठन से संबंधित थी। जवाहरलाल वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया 1948, ठीक है, अभी बात हुई थी इसके बारे में हाल फिलहाल में ही। नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन है ए राष्ट्रपति, बी राज्यपाल, सी प्रधानमंत्री, सी भारत का मुख्य न्यायाधीश। बात हो रही है संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग की, ठीक है, joint PCS, joint PSC, public service commission. चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक, जो संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग होते हैं उनके अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ठीक। इनका गठन जो है, जैसे कि मान लीजिए उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, झारखंड हो गया, इन्होंने कहा भैया हमको एक संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग चाहिए, मतलब कॉमन एक पीसीएस चाहिए, ठीक। अभी तो सबका अलग अलग, लेकिन इनको कह, इनका कहना था कि हमको कॉमन चाहिए, तो इसका गठन किसके द्वारा किया जाएगा? देखिए, इनकी विधानसभाओं द्वारा अनुरोध किया जाएगा ऐसा, ठीक, और इस अनुरोध के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा इसका गठन करते हुए अध्यक्ष एवं इसके सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी, ठीक है, और इसका गठन संसद द्वारा किया जाएगा, ठीक है, संसद द्वारा किया जाएगा, न कि राष्ट्रपति द्वारा। यह अपना अनुरोध संसद को करेंगी और संसद द्वारा इन इस अनुरोध के आधार पर जो है इसका गठन किया जाएगा और इसके सदस्यों और अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित समितियों में से किसने पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं हेतु सीटें आरक्षित करने की सिफारिश की थी? ऑप्शन है पहला कि थुंगन समिति, दूसरा एम एल सिंघवी समिति, तीसरा जी वी के राव समिति, चौथा गाडगिल समिति। नीचे कूट दिया हुआ, जब तक मैं इस कूट को पढ़ रहा हूँ आप इन समितियों के बारे में विचार कीजिए, ठीक है। तो देखिए कूट है कि केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल एक और चार, ऑप्शन सी दो और चार, या फिर ऑप्शन डी एक दो तीन।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, केवल एक और चार, यानी कि थुंगन समिति और गाडगिल समिति द्वारा जो है पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं हेतु सीटें आरक्षित करने का प्रावधान किया गया था, ठीक है। और इन्होंने सिर्फ महिलाओं के लिए ही नहीं, इन्होंने संपूर्ण आरक्षण का प्रावधान किया था, यह बात कही थी, जिसमें से गाडगिल समिति ने तो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिलाओं के लिए भी आरक्षण का प्रावधान करने की बात कही थी, ठीक है। और थुंगन समिति ने कहा था कि तीनों स्तरों पर महिलाओं को आरक्षण मिलना चाहिए। आइए देखिए, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो हमें लाइक कीजिए और साथ ही साथ अगर ये आपको फ़ायदा कर रहा हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए और अगर आपको लगे कि आपको अन्य मित्रों के साथ इसे बांटना चाहिए तो शेयर भी कीजिए और थोड़ा हमें मोटिवेशन भी मिलेगा इन सब चीज़ों से आपके द्वारा, ठीक है। बाकी vision I S P T three sixty five का टे, पी, पी, टेस्ट सीरीज और P T three sixty five की वीडियो, यह दोनों ही आपको कल या परसों से मिलना शुरू हो जाएगी, बशर्ते कंडीशन एक है कि कितने लाइक आते हैं। चलिए आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित <coughs> सॉरी कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यय भारत की संचित निधि पर भारित होता है। ऑप्शन है, कथन है एक, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के वेतन एवं भत्ते, दूसरा है उच्चतम न्यायालय एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते व पेंशन। जब तक मैं कूट पढ़ता हूँ आप इनको फिर से विचार कीजिए इन कथनों के बारे में। कूट है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी न तो एक और न ही दो। सही विकल्प का चयन करना है। चलिए अब तक आपने देख लिया होगा और अच्छे से विचार भी कर लिया होगा। मैं बताता हूँ, देखिए पहला इसमें सही है, दूसरे में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते का प्रावधान यह राज्य सरकार की संचित निधि पर भारित रहता है, ठीक, राज्य सरकार की संचित निधि पर भारित होता है, न कि भारत सरकार की, ठीक है। दो ही चीज़ों की बात की है मैंने यहाँ पे, वेतन और भत्ते। पेंशन देखिए उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की या उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के पेंशन या समान रूप से भारत सरकार के ही संचित निधि पर भारित होते हैं। तो कौन सा आंसर इसमें सही होना चाहिए? देखिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। बी नहीं है, बी तो गलत बता रहा हूँ ना, दूसरा कथन गलत है, ठीक। इसका सही आंसर है केवल एक, ठीक है। देखिए संचित निधि पर भारित होने का अर्थ यह होता है कि संसद में इनके बारे में चर्चा तो की जा सकती है इस निधि पर, लेकिन मतदान या न, या वोट नहीं किया जा सकता है, ठीक। आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में चर्चा करते हैं। तो इसमें पूछा जा रहा है कि भारत के संचित कोष से धन निकासी के लिए सहमति होनी चाहिए। ऑप्शन है ए राष्ट्रपति की, बी संसद की, सी प्रधानमंत्री की, डी केंद्रीय वित्त मंत्री की।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक, भारत की संचित निधि या संचित कोष से अगर धन निकालना है तो आपको संसद की अनुमति लेना अनिवार्य है। प्रधानमंत्री कहाँ चला गया मैं, संसद की अनुमति लेना अनिवार्य होना चाहिए। ठीक, और इस संचित निधि में देखिए केंद्रीय कर, केंद्रीय कर, इनकम टैक्स या आयकर, उत्पाद शुल्क, प्रोडक्शन और कुछ गैर कर राजस्व शामिल होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं, यह है क्वेश्चन नंबर 55। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि यदि एक ही व्यक्ति को दो या अधिक राज्यों के राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया जाता है तो उन्हें देय वेतन एवं भत्तों को किसके द्वारा वहन किया जाता है? ऑप्शन है ए, राष्ट्रपति द्वारा तय किए गए दो राज्यों में से एक राज्य द्वारा। ऑप्शन बी, पहले राज्य द्वारा जिसमें उसे नियुक्त किया गया था। ऑप्शन सी, राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित अनुपात में दोनों राज्यों द्वारा, या फिर ऑप्शन डी, दूसरे राज्य द्वारा जिसमें उसे नियुक्त किया गया है। चलिए जल्दी करिए। देखिए यहाँ पूछ रहा है ना, राज्यपाल अगर कि कोई एक व्यक्ति दो राज्यों का राज्यपाल हो तो उसका वेतन कैसे निर्धारित होगा, बस सिंपल यही पूछ रहा है, इतना चक्कर में मत पड़ा करिए। ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित अनुपात में दोनों ही राज्यों के द्वारा। ठीक, इस अनुपात का निर्धारण देखिए सबसे पहले एक चीज़ जान लीजिए, दोनों राज्यों द्वारा इसके वेतन का और भत्तों का भुगतान किया जाएगा और इसका निर्धारण कौन करता है कि किस अनुपात में, तो इस अनुपात का निर्धारण राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। ठीक, आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। तो इसमें पूछा जा रहा है कि Edelweiss asset management company AMC द्वारा लॉन्च किए गए भारत के पहले corporate bond ETF exchange traded fund का नाम बताइए। ऑप्शन है A Edelweiss bond ETF, option B Bharat bond ETF, option C private bond ETF, या फिर option C India bond ETF। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो एडलवाइस एसेट मैनेजमेंट कंपनी है इसके द्वारा भारत के भारत के पहले कॉर्पोरेट बॉन्ड लॉन्च किए गए जिसका नाम था भारत बॉन्ड ईटीएफ। ठीक, ईटीएफ देखिए क्या होता है, ईटीएफ एक तरह का बॉन्ड होता है, ठीक, जो एक्सचेंज एक्सचेंज पे स्टॉक एक्सचेंजों पर भी बेचा जा सकता है और इसके माध्यम से कंपनियाँ जो हैं धन जुटाती हैं। ठीक, सिंपल और नॉन टेक्निकल लैंग्वेज में इसे ऐसे समझिए आप, ज़्यादा टेक्निकलिटी में जाने की ज़रूरत नहीं है ऐसे चीज़ों के बारे में। ठीक है, यहाँ आप बिजनेस स्टडी नहीं करने आए हैं। दूसरी बात, यह भारत बॉन्ड ईटीएफ है क्या एडलवाइस मैनेजमेंट एसेट कंपनी द्वारा ही जारी किया जाता है? नहीं, इसमें किया क्या गया है कि इसमें जितने भी केंद्रीय क्षेत्र के पीएसयू हैं, सीपीए, सीपीएस है, ठीक, यह सभी जो है इस प्रकार का बॉन्ड जारी कर सकते हैं, ठीक। और इन सभी के लिए एक कंडीशन बस ये है कि यह ट्रिपल ए रेटेड होनी चाहिए, ठीक, यानी इनकी ग्रेड जो है यह ट्रिपल ए की होनी चाहिए, ठीक है। आइए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि किस प्रकार की लेन देन व्यवस्था हेतु भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी कि एनपीसीआई ने अन्य देशों में इसे निर्यात करने के लिए सहायक कंपनी की स्थापना की है। ऑप्शन है ए राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक निधि अंतरण एनईएफटी या नेफ्ट जिसे बोलते हैं, बी है तत्काल भुगतान सेवा आईएमपीएस, सी वास्तविक समय वास्तविक समय सकल भुगतान I R T G S, या फिर ऑप्शन डी एकीकृत भुगतान इंटरफेस यूपीआई। इन सब यूपीआई फुल फॉर्म देखिए, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है। आरटीजीएस का full form real time gross settlement, IMPS का फुल फॉर्म होता है इमीडिएट पेमेंट सर्विस, और एनईएफटी का फुल फॉर्म होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, ठीक। कभी-कभी यह फुल फॉर्म किन्हीं परीक्षाओं में, छोटी-छोटी परीक्षाएँ जो देते हैं उनमें पूछ लेता है। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक, यूनिफाइड या फिर एकीकृत भुगतान इंटरफेस, ठीक है। आइए इसके बारे में खास एक्सप्लेनेशन करने की ज़रूरत नहीं है। यह देखिए, यह एक मोबाइल एप्लीकेशन जैसे गूगल पे हो गया, सिंपल है, भीम यह कोर गवर्नमेंट है ना, भीम ऐप के माध्यम से ऐसे आप किसी को फंड ट्रांसफ़र करते हो या पैसे ट्रांसफ़र करते हो, ठीक है। एक चीज़ इसमें बात कर लेते हैं, एनपीसीआई के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। यह राष्ट्रीय भुगतान, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना जो है भुगतान एवं निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के प्रावधानों के द्वारा की गई थी, ठीक है। 2007 के प्रावधानों के द्वारा आरबीआई और भारतीय बैंक संघ के द्वारा मिल करके की गई थी, भारतीय बैंक संघ, ठीक है, इनके द्वारा मिल करके एनपीसीआई का स्थापना की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि कौन सा देश विश्व का सबसे नवीन राष्ट्र बनने के लिए तैयार है, जहाँ अट्ठानवे फीसदी मतदाताओं ने अपने जनमत संग्रह में पापुआ न्यू गिनी से स्वतंत्रता प्राप्त करने में अपना मत दिया है। ऑप्शन है A New Mecklenburg, C Bougainville, Bougainville, sorry B है बोगनविले, सी मानुस या फिर डी मिलन बे। सबसे पहले मैप निकाल लीजिए। यहाँ पे देखिए ऑस्ट्रेलिया के ऊपर आपको, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर यहाँ पर आपको पापुआ न्यू गिनी मिल जाएगा। अब आगे देखिए, चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बोगनविले के लोगों ने जो है अट्ठानवे प्रतिशत लोगों ने मतदान मतदान के माध्यम से पापुआ न्यू गिनी से अलग होने के लिए अपना मत दिया है। फिलहाल यह एक स्वायत्त क्षेत्र है पापुआ न्यू गिनी के अंतर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भार प्लास्टिक अपशिष्ट अपशिष्ट से डीजल का उत्पादन करने के लिए भारत का पहला संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? ऑप्शन है ए नई दिल्ली, बी मथुरा, सी मुंबई या फिर डी वाराणसी। चला भैया, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी मथुरा। ठीक है, देखिए चार अक्टूबर डेट पीसीएस देने जा रहा है ना 2019, मथुरा में भाजपा की सांसद हेमा मालिनी द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए एक चीज़ आपको बताऊं, डीजल से पेट्रोल प्लास्टिक अपशिष्ट से डीजल कैसे बनाया जाता है बता दूं क्या? देखिए जो प्लास्टिक अपशिष्ट से डीजल बनाया जाता है इस प्रक्रिया को डीपोलीमराइजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? डी पोलीमराइजेशन। इस प्रक्रिया के माध्यम से प्लास्टिक से डीजल बनाया जाता है और पोलीमराइजेशन की प्रक्रिया के माध्यम से जो कच्चा तेल होता है इससे डीजल बनाया जा, ओ सॉरी प्लास्टिक बनाया जा सकता है। ठीक है, और डीपोलीमराइजेशन पोलीमराइजेशन प्रक्रिया के अंतर्गत जो गैसें निकलती हैं वो होती हैं हाइड्रोकार्बन्स होते हैं कुछ, ठीक, हाइड्रो कार्बन गैस होती है, हाइड्रो, ठीक। इसके अलावा सिन गैसें होती हैं। सिन गैसें किनको बोलते हैं? सिन गैस जो विषैली गैसें होती हैं काफ़ी ज़्यादा, इनके मिश्रण को सिन गैस बोलते हैं। ठीक, सिन गैस होती है और कार्बन ब्लैक निकलता है। ठीक, यह सारी गैसें इस प्रक्रिया के माध्यम से निकलती है, जिसमें हाइड्रोकार्बन जो गैसें होती है ना, इनको संघनित करके एक हाई क्वालिटी का डीजल प्राप्त कर लिया जाता है। ठीक, संघनन की प्रक्रिया आपको ज्योग्राफी वाले चैप्टर में भी मिलेगी, साइंस में भी मिलेगी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी की। तो इसमें पूछा जा रहा है कि विश्व आर्थिक मंच या वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी वर्ष 2019 के वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक या ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 4.0 में भारत का स्थान क्या है? ऑप्शन है ए सत्तर, बी साठ, सी पचहत्तर, डी अड़सठ।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 68। ठीक, और पिछले वर्ष यह स्थान क्या आता था भारत का? तो इसके पिछले वर्ष यह स्थान था 58। ठीक, यानी कि इस साल 10 अंक भारत नीचे गिर गया है। चलिए, और अगर बेसिक बात करें कि किन किन आधारों पर जो है इसे इसके द्वारा रैंकिंग दी जाती है, विश्व ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स को जारी किया जाता है, तो वह लगभग बारह हैं। कितने? बारह स्तंभ या बारह बेस हैं, बारह आधारों पर यह रैंकिंग दी जाती है। वह है बुनियादी सुविधाएँ, ठीक, इसके अलावा आईसीटी, इसके अलावा बृहत आर्थिक स्थिरता, और तीन हो गया, इसके अलावा स्वास्थ्य, फिर कौशल, उत्पाद बाजार, श्रम बाजार, वित्तीय प्रणाली, बाजार का आकार, ठीक, मार्केट का कितना बड़ा मार्केट है आपका, इसके अलावा व्यावसायिक गतिशीलता और अभिनव क्षमता, इन आधारों पर इसकी रैंकिंग दी जाती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, वैसे इतना डिटेल में जब बारह बारह होगा तो नहीं पूछा जाएगा, ठीक है, लेकिन आईएएस की परीक्षा में ज़रूर से ज़रूर पूछा जा सकता है। तो जब कर ही रहे हैं भैया तो सब साथ ही में कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। हाँ, थोड़ा बहुत दिक्कत होती है इसको बोलने में भी मुझे और आपको इसे याद रखने में, लेकिन जब बार बार आप इस चीज़ से गुजरेंगे, कई टेस्ट हम डिस्कस करेंगे तो कई जगहों पर ऐसी चर्चा होगी, तो जैसे ही आप पेपर देने जाएंगे वहाँ पर यह चीज़ें आप देखेंगे तो आपको एक बार तुरंत ही रिकॉल हो जाएगा। बस ज़रूरत यह है कि जब भी चर्चा हो रही है तो आप पूरी तरीके से कंसंट्रेट होकर के इन सब चीज़ों को देखिए, कहीं भी जल्दी नहीं मिलेंगे। आप अगर करंट के भी क्वेश्चन पढ़ेंगे या करंट में भी देखेंगे तो वहाँ पर भी बस यही बता करके निकाल दिया जाएगा आपको, ठीक। आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। तो पूछा जा रहा है कि 9 दिसंबर 1946 को आयोजित हुई संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की? ऑप्शन है A Pandit Jawaharlal Nehru, option B doctor B R Ambedkar, option C doctor Rajendra Prasad या फिर option D doctor Sachchidananda Sinha. चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक आयोजित हुई थी ना, इसकी अध्यक्षता डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा द्वारा किया गया था, ठीक है। बाकी ऐसे यह प्रश्न ऐसे भी आ सकता है कि अस्थायी अध्यक्ष कौन था, ठीक है, पहले अध्यक्ष कौन थे, इस प्रकार से भी इन प्रश्नों को पूछा जा सकता है, ठीक। इसके अलावा एक, एक दो चीज़ें और हैं। देखिए, मुस्लिम लीग द्वारा इसका बहिष्कार कर दिया गया था। जो संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी इसमें इस बैठक का बहिष्कार कर दिया गया था। कुल कितने सदस्य थे? तो कुल 211 सदस्यों द्वारा, कुल 211 सदस्यों ने इसमें भाग लिया था।
और यह फ्रांसीसी प्रथा थी कि जो सबसे वह वो होता है, पुराना सदस्य होता है किसी भी संगठन का, वही उसका अध्यक्ष होता है। तो इसी प्रथा यानी इसी फ्रांसीसी प्रथा के आधार पर ही सच्चिदानंद सिन्हा को इसका अध्यक्ष चुना गया था। ठीक, इसके अलावा देखिए जब पुनः बैठक हुई 11 दिसंबर 1946 को, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को प्रथम स्थायी और निर्वाचित अध्यक्ष चुना गया। साथ ही साथ एच सी मुखर्जी को, एच सी मुखर्जी को उपाध्यक्ष चुना गया। ठीक, एच सी मुखर्जी को उपाध्यक्ष चुना गया और sir B N Rao, B N Rao, ठीक, बी एन राव, इनको जो है संवैधानिक सलाहकार या सभा का सलाहकार चुना गया। ठीक, प्रथम संवैधानिक सलाहकार या संवैधानिक सलाहकार चुना गया बी एन राव को। एच सी मुखर्जी उपाध्यक्ष थे। राजेंद्र प्रसाद जो है यह प्रथम निर्वाचित अध्यक्ष बने थे, लेकिन अस्थायी अध्यक्ष या प्रथम अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 62। तो इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन है, पहला कथन है कि बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में शामिल किया गया। कथन दो है कि मौलिक कर्तव्य विधि द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, और कथन तीन है कि मौलिक कर्तव्य केवल नागरिकों तक ही सीमित है और विदेशियों को उपलब्ध नहीं है। बताना है कौन सा सही है। जब तक मैं नीचे कूट पढ़ता हूँ आप इनको फिर से पढ़िए। ऑप्शन ए है केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल एक और तीन, या फिर ऑप्शन सी केवल दो और तीन, या ऑप्शन डी एक दो तीन। वैसे लाइक क्यों नहीं करते आप लोग? कुछ भी तो नहीं जाता है भाई। साथ ही साथ बेल आइकन भी नहीं दबाते, और शेयर भी करने में आपका कौन सा लॉस हो रहा है? ऐसे ही सवाल था। मेहनत तो लगती है ना, तो थोड़ा उम्मीद भी होती है। जैसे आप लगातार मेहनत कर रहे हैं तो आपको उम्मीद है सिलेक्शन की, होगा भी, ऐसा नहीं है नहीं होगा, मेहनत करेंगे तो ज़रूर होगा। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, केवल एक और तीन। ठीक, यानी कि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा मौलिक कर्तव्य को शामिल कर लिया गया। यह जो है केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है, विदेशियों को उपलब्ध नहीं है। ठीक, यह दोनों कथन सही हैं। ठीक, लेकिन मौलिक अधिकार विधि द्वारा प्रवर्तनीय है, इस चीज़ को जानिए आप। ठीक, हालांकि न्यायालय द्वारा इसे लागू नहीं करवाया जा सकता, लेकिन लेकिन मौलिक इसका जो है यह विधि द्वारा प्रवर्तनीय, क्योंकि संसद द्वारा इन्हें उपयुक्त विधि बनाकर लागू करने के लिए संसद जो है यह स्वतंत्र है, या संसद द्वारा इन्हें उपयुक्त विधि बनाकर लागू करवाया जा सकता है। ठीक है, तो यह विधि द्वारा तो प्रवर्तनीय है।
आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। न्यायालय द्वारा लेकिन प्रवर्तनीय नहीं, फिर से आपको बता दूँ, न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं। अगर यहाँ पे न्यायालय लिखा होता तो यह कथन भी सही होता, ठीक है। आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन है, कथन है एक कि मंत्रिमंडल शब्द को भारतीय संविधान में परिभाषित नहीं किया गया है, और कथन दो है कि मंत्रिमंडलीय समितियां संविधानेतर निकाय हैं। बताना है कौन सा सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, केवल बी, अ, केवल एक, केवल दो, ऑप्शन सी केवल, ऑप्शन सी है एक और दो दोनों, ऑप्शन डी न तो एक न ही दो। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि केवल दो, ठीक है। मंत्रिमंडलीय समितियां संविधानेतर निकाय हैं। संविधानेतर निकाय का मतलब है कि संविधान में इनके बारे में प्रावधान नहीं किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट, यह जो कथन है मंत्रिमंडल शब्द को भारतीय संविधान में परिभाषित नहीं किया गया है, बिल्कुल सही है, लेकिन हाँ मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख जरूर किया गया। कहाँ किया गया है? यह किया गया अनुच्छेद तीन सौ बावन में, ठीक है। आ, क्या है अनुच्छेद तीन सौ बावन? यह आप उठाइए अपनी बेयर एक्ट या फिर अपनी पॉलिटी की बुक जिससे भी आप पढ़ते हैं, वहाँ पे देखिए आर्टिकल 352 क्या है। और जब 352 देखिएगा तो 352 से शुरुआत कीजिएगा और जाइएगा एक एक आर्टिकल पढ़ते हुए जाइएगा 360 तक। यह आपका होमवर्क है, थोड़ा आप खुद से भी काम करिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 64। यहाँ पूछा जा रहा है कि सहकारी समितियों को संवैधानिक स्थिति एवं संरक्षण प्रदान करने हेतु संविधान के निम्नलिखित में से किन भागों में परिवर्तन किया गया। कथन ऑप्शन है पहला मौलिक अधिकार, दूसरा नीति निर्देशक सिद्धांत, तीसरा मौलिक कर्तव्य या फिर चौथा भाग नौ बी। जब ऐसे आया करे ना तो कुछ लोग होते हैं उनको थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है रोमन भाषा में नंबर्स को पढ़ने में, तो उनको करना क्या चाहिए कि जैसे ही देखें वैसे ही एक दो तीन चार करके बगल में रोमन भाषा लिख करके देख लें। चलिए इसका सही आंसर है, नीचे जो कूट दिया हुआ है इनसे आंसर को चुनना था। जब तक मैं कूट पढ़ता हूँ तब तक आप इन्हें फिर से देखिए। कूट है ऑप्शन ए केवल एक और तीन, ऑप्शन बी केवल एक दो और तीन, और ऑप्शन सी केवल एक दो और चार, या फिर ऑप्शन डी एक दो तीन चार। चलिए बताइए जल्दी से। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी एक दो और चार, ठीक। यानी कि सहकारी समितियों को संविधान में शामिल करने के लिए मौलिक अधिकार, ठीक। कौन सा अनुच्छेद? अनुच्छेद उन्नीस एक सी।
उन्नीस एक सी में यह प्रावधान किया गया कि संविधान सहकारी समितियाँ का गठन करना एक मौलिक अधिकार है, ठीक। इसके अलावा नीति निर्देशक सिद्धांत कौन से अनुच्छेद में, तो नीति निर्देशक सिद्धांतों के अनुच्छेद तिरालीस बी में इसके बारे में प्रावधान किया गया। क्या प्रावधान किया गया था कि राज्य जो है इसके लिए प्रोत्साहन देंगे, सहकारी समितियों के गठन के लिए प्रोत्साहन देने का कार्य राज्यों का होगा, ठीक। इसके अलावा भाग नौ बी एक अलग से पूरा जोड़ा गया, कहाँ से कहाँ तक है यह, तो यह है अनुच्छेद 243 जेड एच से लेकर के अनुच्छेद 243 जेड टी तक है, ठीक। चलिए आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। ये अनुच्छेद इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि भैया मालिक दादा यह जो है पीसीएस की परीक्षा है, कब कुछ भी पूछ सकता है, तो अनुच्छेद पर भी बराबर ध्यान देंगे हम लोग। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में पहला नगर निगम कहाँ स्थापित किया गया था? ऑप्शन है A Bombay, B Calcutta, C Madras, D Surat. चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी मद्रास। कब भारत में पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ था? तो पहला नगर निगम मद्रास में स्थापित हुआ था। कब हुआ था? तो सोलह सौ सत्तासी अट्ठासी में, ठीक, सोलह सौ सत्तासी अट्ठासी में मद्रास शहर में पहला नगर निगम स्थापित किया गया था। इसके बाद 1726 में बॉम्बे और कलकत्ता में नगर निगम की स्थापना हुई थी। कब? 1726 में। पहले अठारह सौ सोलह सौ सत्तासी अट्ठासी में मद्रास में, उसके बाद 1726 में बॉम्बे और कलकत्ता में। बाकी स्थानीय समितियों का जनक किसे कहा जाता है? देखिए अठारह सौ बयासी में लॉर्ड रिपन ने एक प्रस्ताव प्रस्तुत किया था स्थानीय स्वशासन से संबंधित, ठीक। इसे ही भारत का, भारत में स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, ठीक। और इसी प्रावधान या फिर इसी प्रस्ताव के माध्यम, इसी प्रस्ताव को प्रस्तुत करने के कारण ही लॉर्ड रिपन, किसे? लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक भी कहा जाता है, ठीक है। आइए बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? ऑप्शन है ए केवल दो, ऑप्शन बी केवल दस, ऑप्शन सी केवल बारह या फिर ऑप्शन डी पंद्रह। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में बारह सदस्यों को नामित किया जा सकता है। किन आधारों पर? तो वे आधार हैं साहित्य, कला, या सामाजिक सेवा, सामाजिक सेवा और तीसरा है विज्ञान। ठीक, साहित्य विज्ञान या कला, साहित्य विज्ञान अथवा कला या सामाजिक सेवा के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा बारह सदस्यों को राज्यसभा में मनोनीत किया जा सकता है। ठीक है, और एक चीज़, कितने कुल सदस्य होते हैं? तो कुल सदस्य ढाई सौ होते हैं, जिनमें दो सौ अड़तीस निर्वाचित होते हैं, बाकी जो शेष बारह होते हैं इन्हें राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत कर दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिषेध रिट की सर्वोत्तम व्याख्या करता है? ऑप्शन है ए प्रति प्रतिषेध, यानी कुछ लोग को हिंदी में दिक्कत हो तो प्रोहिबिशन रिट, ठीक, रिट ऑफ प्रोहिबिशन। अब बताइए, ऑप्शन है ए उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालयों द्वारा अवर न्यायालयों को जारी की जाने वाली रिट। ऑप्शन बी है कि यह उच्च न्यायालय द्वारा उच्चतम न्यायालय को जारी की जाने वाली एक रिट है। ऑप्शन सी यह अवर न्यायालय द्वारा जारी की जाने वाली एक रिट है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। जिस प्रकार से विकल्प दिए हैं यह तीनों ही। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। ठीक, ऐसे विकल्प आ जाएंगे तो कितना आसानी से काम हो जाएगा। देखिए प्रतिषेध रिट होता क्या है, तो उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट द्वारा हाई कोर्ट के लिए और हाई कोर्ट द्वारा नीचे की अदालतों के लिए जारी किया जाता है। ठीक है, यानी कि अपर कोर्ट से लोअर कोर्ट को जो रिट जारी की जाती है वही एक उसे प्रति <coughs> प्रतिषेध रिट बोलते हैं। ठीक है, यह इसलिए जारी की जाती है क्योंकि जब वह अपने अधिकार क्षेत्र के बाहर जाकर कोई आदेश देते हैं या फिर नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों के खिलाफ जो है जाकर कोई आदेश देते हैं तो उसके लिए प्रतिषेध रिट जारी की जाती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन द्वारा 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा को एक मौलिक अधिकार बनाया गया था? ऑप्शन है ए बयासीवां, बी तिरासीवां या फिर सी चौरासीवां या डी छियासीवां। ज़्यादा मत परेशान हो, बस दो क्वेश्चन और इसके बाद सत्तर क्वेश्चन आज डिस्कस कर ले। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, छियासीवें संविधान संशोधन के माध्यम से संविधान में एक अनुच्छेद जोड़ा गया था। कौन सा बताइए? वह अनुच्छेद था 21 का ए, ठीक, या फिर 21 का। इसके द्वारा शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया था 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए। ठीक है, कब हुआ था यह संशोधन? तो यह संशोधन हुआ था 2002 में। चलिए आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, चलिए यही अंत कर देंगे लेक्चर का, बाकी उधर शुरू करेंगे तो पूरा पेज ही एक बार में चर्चा करेंगे ना। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भ्रष्ट आचरण हेतु संसद के सदस्यों की अयोग्यता के संबंध में विवादों का निर्णय कौन करता है? ऑप्शन है ए सर्वोच्च न्यायालय, बी भारत निर्वाचन आयोग, सी निर्वाचन आयोग के परामर्श से प्रधानमंत्री या फिर डी निर्वाचन आयोग के परामर्श से राष्ट्रपति।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, निर्वाचन आयोग के परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा जो है भ्रष्ट आचरण हेतु संसद के सदस्यों को अयोग्य ठहराया जा सकता है, ठीक है। लेकिन, लेकिन ना जो दल बदल का प्रावधान है वह जो है इस वजह उ-, उसके आधार पर अगर अयोग्यता या फिर निर्योग्यता का निर्धारण करना हो तो कौन करता है? सदन का अध्यक्ष, ठीक। या राज्यसभा के लिए अलग हो सकता है, लोकसभा के लिए अलग हो सकता है, लेकिन जो सदन का अध्यक्ष होता है वही निर्धारित करता है दल बदल के आधार पर, भ्रष्ट आचरण के आधार पर, निर्वाचन आयोग के आधार पर। और यदि किसी सदस्य का निर्वाचन की वैधता और अवैधता का सवाल हो तो इसका निर्धारण सर्वोच्च न्यायालय द्वारा या सर्वोच्च न्यायालय नहीं, संबंधित हाई कोर्ट के द्वारा किया जाता है, ठीक है। और इस निर्वाचन वाली अयोग्यता के संबंध में अगर कंफ्यूजन हो तो इंदिरा गांधी जी को याद कर लीजिएगा, ठीक है। काफ़ी फेमस केस था, इलाहाबाद हाई कोर्ट का डिसीजन हुआ था, ठीक है। चलिए, अंत तक साथ में बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और चलते चलते अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब या शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा। Thank you, thank you very much for discussion. कल से आपको और भी टेस्ट सीरीज मिलना शुरू हो जाएंगी, ठीक है, खास करके विजन आईएएस की। इसके अलावा आपके लाइक सब्सक्राइब पर डिपेंड करेगा कि पीटी 365 का वीडियो कंटिन्यू किया जाए या फिर छोड़ दिया जाए। और साथ ही साथ पॉलिटी के बारे में भी, पॉलिटी का जो लेक्चर अभी रोका गया है। चलिए, thank you, thank you very much for discussion.